हेलो फ्रेंड्स, मैं अनुपमा आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज की हमारी रेसिपी है कम fat वाले दूध से बनी बाजार जैसी गाढ़ी दही हम घर पर ही कैसे बना सकते हैं। दही बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने अमूल का कम fat वाला एक लीटर दूध लिया है। इसे मैंने एक भगोने में डालकर गैस ऑन करके उस पर रख दिया है। आप इसकी जगह कोई और भी दूध ले सकते हैं, कम fat वाला, या गाय का भी दूध ले सकते हैं, क्योंकि गाय का दूध भी पतला होता है और पौष्टिक भी होता है। तो फ्रेंड्स, अब हम इस दूध में एक बॉयल आने तक गैस की फ्लेम को तेज़ रखेंगे। फ्रेंड्स, दूध में बॉयल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को स्लो करके दूध को दस मिनट तक पकाएंगे और दूध को बीच-बीच में चलाते रहेंगे, जिससे दूध बर्तन के तले में ना लगे, नहीं तो जल जाएगा दूध, फिर दही अच्छा नहीं बनेगा। देखिए फ्रेंड्स, दूध दही जमाने के लिए तैयार हो चुका है। फिर चलिए इसे हम थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दूध हमारा ठंडा हो चुका है। अब ये दूध थोड़ा गुनगुना है। इसमें हम उंगली डाल के चेक कर सकते हैं कि दूध ज़्यादा ठंडा तो नहीं है या दूध ज़्यादा गर्म तो नहीं है। दूध ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ज़्यादा ठंडा, सिर्फ गुनगुना होना चाहिए दही जमाने के लिए दूध। फिर हमने मैंने दो चम्मच दही लिया है जामन के तौर पर, जिसे मैंने फेंट लिया है अच्छे। ये जामन हमारा ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, नहीं तो दही बहुत खट्टा जमेगा। अब इसे मैं दूध के साइडों में चम्मच से हर तरफ डालूंगी, जिससे दही हमारा अच्छा जमेगा। किनारे किनारे थोड़ा थोड़ा लेकर डालना है, ज़्यादा हमें दूध को हिलाना नहीं है, ना मिलाना है, सिर्फ धीरे धीरे करके हमें दूध के साइडों पर डालने डालते रहना है, बीच में भी नहीं डालना है, सिर्फ किनारों पर ही हमें जामन को डालना है। इससे दही बहुत अच्छा जमता है। देखिए फ्रेंड्स, दही जमाने के लिए दूध ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो दही फटा-फटा जमेगा, और दूध बिल्कुल ठंडा भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो दही जमेगा ही नहीं। इसलिए आप सभी इन बातों का ध्यान रखिएगा अपने घर पर दही बनाते समय। अब इस भगोने को मैं ढक लगा के चार से पाँच घंटों के लिए किसी गर्म जगह पर रख दूंगी। मैं इसे हमेशा अपने किचन में ही रखती हूँ, क्योंकि किचन ही सबसे गर्म जगह होती है। आप भी अपने किचन में ही इसे रख सकते हैं। और फ्रेंड्स, इस भगोले को आप अगर मोटे कपड़े से कवर करके किसी गर्म जगह पर रखेंगे तो दही दो से ढाई घंटे में ही जम जाता है।
तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी आप सभी को पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और लाइक शेयर भी कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली रेसिपी की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर मिलती रहे आपको। तो अब पाँच घंटे बाद मिलते हैं आपसे। देखिए फ्रेंड्स, पाँच घंटे हो चुके हैं। अब मैं इसका ढक हटाकर देख लेती हूँ कि दही कैसा जमा है। देखिए दही कितना अच्छा जमा है। दही को दही के ऊपर बिल्कुल पानी नहीं आया हुआ है, यानी कि हमारा दही बहुत अच्छा जमा है। दही देखो कितना जाड़ा, कितना मोटा जमा है। अब मैं इसे चम्मच से काट के दिखाती हूँ। देखिए मैंने चम्मच से दही को निकाला है, कितना अच्छा दही जमा है। देखिए फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह अपने घर पर जमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज से आप सभी भी बाज़ार जैसा गाढ़ा दही अपने घर पर ही बनाएं मेरी इस रेसिपी से। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो अपने अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स पर शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.